चीन एक तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है तो दूसरी तरफ भारत को घेरने की कोशिश करता है कभी चीन भारत की सरजमी को अपना बताता है तो कभी समुद्र की सीमा में घुश कर अपनी ताकत दिखाता है हर बार की तरहा इस बार भी चीन की सेना ने नियंतरन रेखा पर शांती बनाये रखने के लिए भारत के आधिकारियों से बात दी है ये बैठक अरुनाचल प्रदेश के तेवांग जेले के तहट बुमला में भारती सेना और चीन की पेपुल्स लिबरेशन आर्मी के अधिकारियों के बीच हुई इस उचस्तरिय बैठक में दोनों पक्षों ने नियंतरन रेखा पर शांती बनाये रखने और आपसी मितरता को मजबूत करने पर जोर दिया है भारती टीम का नेतरत मेजर जनरल पीजी के मैनन ने किया जबकि चीनी प्रतिनिधी मंडल का मेजर जनरल ली शिंग छोंग ने किया बैटक से पहले दोनों अधिकारियों ने अपने अपने देशों का जंडा फैराया और दोनों पडोसी देशों के आपस में संबंध को मजबूत करने के उपायों पर विचार विमच किया रक्षा विभाक की ओर से चारी एक बयान में इसकी जानकारी दी गई बयान में कहा गया कि वर्ष 1990 में शुरुवात हुई इस बैठक पर मेजर जनरल सर के अधिकारियों के हिस्सा लेने का ये पहला मौका था इससे पहले बुधवार को दिवाली के मौके पर दोनों पक्षों ने एक दूसरे को बढ़ाई दी और मिठाईयों और उपहारों का आदान प्रधान किया था तिवांक शहर के 42 किलोमेटर दूर 15,000 फीट की उचाई पर बसा बुमला सीमा बैठकों के लिए तैय देशों की पांच जगाहों में से एक है ब्योर रपोर्ट भारत तक अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो आप भारत तक को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ ही लाइक कीजिए हमारे वीडियो और शेर कीजिए